Hello बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में शानदार तरीके से व्यस्त होंगे। बच्चों, आज का टॉपिक बहुत ही शानदार होने वाला है क्योंकि आपके एग्जाम में आपका जो मैट्रिक 2024 का परीक्षा होने वाला है, उस मैट्रिक 2024 की परीक्षा में यहां से ऑप्शनल क्वेश्चन आने की ज्यादा संभावना है। दूसरी संभावना दो नंबरी क्वेश्चन आने का है, यानी अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में, और बहुत कम पॉसिबिलिटी है लॉन्ग यानी दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के लिए शायद एक क्वेश्चन आ जाए, तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे शानदार तरीके से। तो आइए बच्चों, आज की क्लास को शानदार तरीके से स्टार्ट करेंगे। मैं मनीष शुक्ला डीएलएस एजुकेशन विद्याकुल के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी बच्चों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। एक थम्स अप करके बताइएगा, क्या मेरी ऑडियो वीडियो दोनों क्लियर है? एक बार बताइएगा। ओके, बहुत अच्छा, शानदार। चलिए आज हम लोग बात करते हैं कि क्या-क्या हमें इस टॉपिक के अंतर्गत देखना है। पहले ही बता दिया, ऑप्शनल क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यानी इस चैप्टर से दो गो ऑप्शनल वाला में, बहुविकल्पी वाला में जरूर मिलना है निश्चित तौर पे, ठीक है। हाँ, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक के बारे में, जिसमें हमें सबसे पहले जानना है किसके बारे में, अम्लों के बारे में। अम्ल यानी कि एसिड के बारे में हमें डिस्कशन करना है। फिर हम लोग यहीं पे बात करेंगे अम्लों के प्रकार और इनके रासायनिक गुण के बारे में। रासायनिक गुण के बारे में। दूसरा हम लोग डिस्कस करेंगे क्षार के बारे में। क्षारक क्या होते हैं, यानी एल्कलीज। एल्कलीज क्या होती हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। फिर बात करेंगे तुरंत इनके प्रकार के बारे में और इनके रासायनिक गुण के बारे में। रासायनिक गुण। तीसरा नंबर जो हमारा आएगा, ये है नंबर वन, ये है नंबर टू, और नंबर थ्री पे जो हम लोग बात करेंगे इस चैप्टर के अंदर वो होगा हमारा लवण। और लवण से क्वेश्चन ज्यादा आने की संभावना है, ये भी बता दे रहे हैं। तो लवण वाला हम लोग डिस्कस करेंगे तीसरे नंबर पे। लवण यानी कि सॉल्ट किससे बना होता है, कई बार बता चुका हूं। जब कोई एसिड किसी बेस के साथ मिलता है तो लवण बनाता है और जल बनाता है, याद रखिएगा। सॉल्ट के बारे में बात करेंगे। फिर यही हम लोग बात करेंगे सॉल्ट के प्रकार, सॉल्ट के प्रकार और कुछ विशेष लवण के बारे में जानकारी लेंगे, विशेष लवण। ठीक, अगला कॉन्सेप्ट हमारा जो आएगा इसमें वो होगा क्या, चौथे नंबर पे वो होगा हमारा पीएच।
पीएच किसने दिया, कब दिया, क्या होता है इसमें, ये सारी डिस्कशन हम लोग पीएच में करेंगे। और आखिरी जो पॉइंट आएगा हमारा वो होगा सूचक, सूचक और इसके प्रकार, इंडिकेटर के बारे में जानकारी होगी। ठीक है, इतनी बातें हम लोग आज की क्लास में शानदार तरीके से करने वाले हैं। तो आइए आज की क्लास को बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही लाजवाब तरीके से करेंगे, लेकिन उसके लिए वही पुरानी शर्त कि आप सेशन को अभी के अभी लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और अगर आप चैनल पे नए हो तो तुरंत ही चैनल को क्या करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि ये हमारी एनर्जी को बूस्टअप करता है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करता है। बस यही आग्रह रहेगा बच्चों आपसे कि हमेशा इस सेशन को, इस चैनल को अपना प्रमोशन देने में, खुद को आगे बढ़ाने में अपना रोल प्ले करते रहिएगा बेटा। ओके ओके बच्चों, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को बहुत ही बेहतरीन ढंग से। आप लोगों के सामने सबसे पहली बात आती है अम्ल के भौतिक गुण के बारे में कि अम्ल के बारे में क्या जानकारी है हमारे पास। तो सबसे पहली बात, अम्ल स्वाद में कैसे होते हैं? खट्टे होते हैं। लिटमस पेपर पे क्या प्रभाव है? लिटमस पेपर मैंने कहानी बताया था, जब मैं पाचन बता रहा था उसमें मैंने डाइजेशन पढ़ते समय पोषण टॉपिक पढ़ रहे थे, उसमें मैंने बताया था कि लाइकेन से बनाया जाता है लिटमस पेपर। उसी लिटमस पेपर की कहानी है कि लिटमस पेपर पे इसका क्या प्रभाव पड़ता है। तो यह नीले लिटमस पेपर को क्या कर देता है, लाल कर देता है। नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है। प्रकृति इसकी कैसी होती है? इसकी प्रकृति संक्षारण की होती है। संक्षारण की प्रकृति होती है। संक्षारण मतलब खुरचना, कुरेदना, है ना, ये इसकी प्रकृति होती है। अहर्नियस के अनुसार, अहर्नियस एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने क्या बताया कि प्रत्येक प्रत्येक वो पदार्थ जो कि अम्ल है उसमें क्या होता है, हाइड्रोजन आयन प्रेजेंट होता है, यानी H plus ion present होता है, जो कि जल के साथ अभिक्रिया करके यह परिवर्तित हो जाता है H three O plus में। यानी जब किसी अम्ल का जब किसी अम्ल का जलीय विलयन बनाया जाता है, उसको जल में घोला जाता है, तो जल के H2O के साथ अम्ल में उपस्थित H plus ion H2O से अभिक्रिया करता है, अभिक्रिया करके क्या बनाता है, हाइड्रोनियम आयन बनाता है। कौन सा आयन? हाइड्रोनियम आयन। ये कौन सा आयन है? हाइड्रोनियम आयन है। ये तो रहा भौतिक गुण किसका, अम्ल का। तुरंत एक शॉर्ट स्क्रीन बनाइएगा और फिर आगे चलेंगे। डन, ओके। चलिए अगली कहानी आती है अम्लों के प्रकार के बारे में। अम्ल के प्रकार के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे बहुत ही शानदार तरीके से। क्या होते हैं अम्ल, कितने प्रकार हैं, तो देखो यहां हमने लिख दिया अम्ल, और इसके दो प्रकृति, दो आधार पे हम अम्ल को क्लासिफाई करते हैं, वर्गीकृत करते हैं। एक सांद्रता के आधार पर, सांद्रता के आधार पर, और एक दूसरा हम लोग देखेंगे प्रकृति के आधार पर, प्रकृति के आधार पर। ठीक, सांद्रता के आधार पे अम्लों को दो पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं। ध्यान से देखिएगा, वो दो पार्ट कौन कौन से हैं। एक को बोला जाता है सांद्र अम्ल, सांद्र अम्ल, और एक को बोला जाता है तनु अम्ल। सांद्र अम्ल और तनु अम्ल, ऐसा अम्ल जिसमें जल की मात्रा कम है उसे क्या कहेंगे? सांद्र अम्ल कहेंगे। जैसे मैं आपको दिखाऊं, अब ये भी कोरोना बीता है और इसमें हम लोगों ने आ, वो बहुत यूज किया, ऐसे हाथ में रगड़ने वाला, क्या बोलते हैं उसको, सैनिटाइजर। सैनिटाइजर, तो सैनिटाइजर पे लिखल रहता है क्या, 99% एथिल एल्कोहल। पढ़िएगा अगर होगा, अभी डिब्बा उब्बा पड़ा होगा घर में। 60% एथिल एल्कोहल, मतलब उसमें 60% क्या है, उसमें 60% क्या है, एथिल एल्कोहल है। क्या है उसमें? एथिल एल्कोहल है। और 40% में जल या और भी चीजें उसमें मिली हुई हैं। 99% का मतलब कि उसमें 99% क्या है, 99% एथिल एल्कोहल है और 1% में और चीजें मिली हुई हैं। बहुत शुद्धतम रूप है, है ना। तो ये मतलब है। तो अगर ये बहुत ही ज़्यादा इसमें असली चीज़, असली चीज़ का मतलब अम्ल ज़्यादा मात्रा में है, पानी कम मात्रा में है, तो उसको हम कहेंगे सांद्र अम्ल। तनु अम्ल का मतलब हल्का है, मिलावटी है, इसमें पानी मिला हुआ है, तो ये तनु अम्ल हो गया। राजी खुशी, पक्की बात है, पक्की बात है। क्या बोला गया? तनु अम्ल कौन? जिसमें पानी की मात्रा ज्यादा, अम्ल की मात्रा कम, तनु अम्ल। पानी की मात्रा कम, अम्ल की मात्रा ज्यादा, तो उसको कहेंगे सांद्र अम्ल। समझ में आ गया इतना कॉन्सेप्ट? पक्की बात बताओ, पक्की बात है, ओके। अब बात कर लेते हैं किसके बारे में। दूसरा जो अपना हिस्सा आता है वो प्रकृति के आधार पे आता है, तो ये भी दो पार्ट में हम डिवाइड कर लेते हैं। एक को कहते हैं प्रबल अम्ल, क्या कहते हैं? प्रबल अम्ल। एक को कहते हैं दुर्बल अम्ल। प्रबल अम्ल और दुर्बल अम्ल, ठीक है। अब प्रबल अम्ल को एक नाम और दिया जाता है, क्या? खनिज अम्ल, खनिज अम्ल।
इसको एक नाम और दिया जाता है, क्या? अकार्बनिक अम्ल। अकार्बनिक अम्ल, प्रबल अम्ल कहे, खनिज अम्ल कहे, अकार्बनिक अम्ल कहे, तीनों का मतलब एक ही है। और इसमें उदाहरण बहुत ही शानदार आप लोग याद रखेंगे, क्या? HCl का, इसके अलावा H2SO4 का, sulphuric acid, hydrochloric acid, sulphuric acid, इसके अलावा HNO3 का, HNO3, इसको नाइट्रिक एसिड कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अब दूसरी साइड में आ जाइए, तो दूसरे साइड में दुर्बल अम्ल, दुर्बल अम्ल को और क्या कहते हैं? इसको कार्बनिक अम्ल कहा जाता है, कार्बनिक अम्ल। और अगर कार्बनिक अम्ल की बात करें तो इसमें वो सारे अम्ल आ जाएंगे जो किसी जीवधारी से प्राप्त किए जाते हैं, जैसे इमली में कोई अम्ल होगा, अंगूर में कोई अम्ल होगा, ये सारी बातें। तो यहाँ पे लिख देते हैं क्या, कुछ एग्जाम्पल लिख देते हैं यहाँ पे। जैसे इसके लिए अगला एक पेज ही ले लेते हैं, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा आप लोगों को, है ना। जैसे यहाँ पे कार्बनिक अम्ल का हम उदाहरण लिख दे रहे हैं, कार्बनिक अम्ल, इसमें सबसे पहला लिखिएगा क्या, टार्टरिक अम्ल। टार्टरिक अम्ल किसमें मिलता है, किसमें मिलता है टार्टरिक अम्ल? तो बताया गया यह इमली से प्राप्त होता है। किससे? इमली से। इसके अलावा और कहाँ मिलता है? अंगूर में। पूछा जाएगा इमली में कौन सा अम्ल? टार्टरिक अम्ल। अंगूर में कौन सा अम्ल? टार्टरिक अम्ल, ठीक है। दूसरा नाम आता है किसका? दूसरा नाम ले लीजिए ऑक्सैलिक अम्ल। ऑक्सैलिक अम्ल पूछा जाए ये कहाँ पे मिलता है, तो ऑक्सैलिक अम्ल मिलता है आपका टमाटर के, टमाटर के अंदर। कहाँ पे? टमाटर में, ठीक। अगर कोई पूछे सिट्रिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल ये कहाँ पे मिलता है? ये कहाँ पे मिलता है? सिट्रस फ्रूट जितने भी हैं, जैसे नींबू, आंवला, इस सब में, नींबू हो गया, आंवला हो गया, इन सब में कौन सा अम्ल मिलता है? सिट्रिक अम्ल मिलता है। इसके अलावा एक नाम और लिख लेते हैं, एस्कॉर्बिक अम्ल का। किसका? चौथा नाम लिख लेते हैं एस्कॉर्बिक अम्ल।
एस्कॉर्बिक अम्ल। और ये कहाँ पे मिलता है? संतरा में। कहाँ मिलता है? संतरा में। एक चीज आपसे कई बार पूछा गया है कि चींटी के, जब चींटी काटती है तो कौन सा अम्ल डालती है, या मधुमक्खी काटती है, बर्रई, बर्रई मतलब हाड़ी काटती है, पीली वाली उड़ती रहती है, देखे होंगे आप लोग, उस पर जलेबी वलेबी गांव में बनता है तो उस पर खूब बैठी रहती है, है ना। हाड़ी हाड़ा, अब जौन भी कहते होंगे आप लोग, हमनी के यहाँ हाड़ी हाड़ा कहल जाला। हाड़ी पियर का कहला, आ पीला महरूम कलर का एगो होता है बड़ा बड़ा, उसको हाड़ा बोलते हैं, है ना। तो हाड़ी हाड़ा में कौन सा या हनी बी में कौन सा पाया जाता है, हैं, उसको भी लिख देते हैं यहाँ पे पांचवा नंबर बना के। तो उसको कहते हैं फॉर्मिक अम्ल। कौन सा अम्ल? फॉर्मिक अम्ल कहते हैं, फॉर्मिक अम्ल, है ना। कहाँ मिलता है? हम चींटी सिर्फ लिख दे रहे हैं आप लोगों के लिए, चींटी, और एक नाम और लिख दे रहे हैं मधुमक्खी, मधुमक्खी में, ठीक है। एक नाम और लिख दे क्या, एक नाम और लिख देते हैं विनेगर के बारे में। विनेगर मतलब छठा नंबर पे लिख दे रहे हैं सिरका। सिरका, इसमें कौन सा अम्ल होता है? इसमें एसिटिक अम्ल होता है। कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक अम्ल होता है, इसमें एसिटिक अम्ल होता है। तो ये सारे के सारे कैसे अम्ल हैं? अकार्बनिक अम्ल हैं। मैंने आपके सामने लिख दिया, एक शॉर्ट स्क्रीन बनाइएगा, आगे बढ़ेंगे। हम लोगों ने अम्लों के प्रकार को बाकायदा देख लिया, ठीक है, ओके ओके। चलिए अब बात करते हैं किसके बारे में, सीधी सीधी बात आ जाती है हमारी। अम्लों के प्रकार हो गया। अब अम्लों के भौतिक गुण, जो कि पहले ही बता चुका हूं कि स्वाद में कैसे होते हैं, खट्टे होते हैं, जल में विलेय होते हैं, और अम्लों की प्रकृति कैसी होती है, संक्षारण की होती है। ये कहानी हो चुकी है, बढ़ेंगे आगे की ओर। अब अम्लों की रासायनिक गुण की बात करते हैं, जिसमें सबसे पहला पॉइंट आता है धातु से अभिक्रिया। यानी जब कोई अम्ल किसी धातु से अभिक्रिया करता है, सीधी सीधी बात बता रहा हूं, ध्यान से देखिएगा, जब कोई अम्ल किससे अभिक्रिया करे, किसी धातु से अभिक्रिया करता है, तो क्या बनाता है, इस धातु का लवण बनाता है। तो यहाँ क्या लिख दिया मैंने, धातु लवण बनाता है, और क्या बनाता है, और हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है। फिर से बोल रहा हूं, जब कोई अम्ल किसी धातु के साथ अभिक्रिया करता है तो धातु लवण बनाता है और हाइड्रोजन गैस मुक्त कर देता है। इस हाइड्रोजन गैस की मुक्ति हो रही है, ये हाइड्रोजन गैस ही निकल रही है, इसके लिए एक परीक्षण किया जाता है, मैंने बताया था, जिसे पॉप परीक्षण के नाम से जाना जाता है। अब क्या है पॉप परीक्षण, क्या होता है पॉप परीक्षण में? तो बताया गया एक साबुन का घोल तैयार किया जाता है, साबुन या सरफ का घोल तैयार किया जाता है। एक ये नली ली गई है और इस नली के अंदर कुछ जिंक के दाने डाल दिए गए हैं। किसके दाने हैं ये सब? ऑरेंज ऑरेंज मैंने दिखा दिया, ये जिंक के दाने हैं। अब इसमें ड्रॉप ड्रॉप करके, बूंद बूंद करके इसमें मिलाया जाता है क्या? H two S O four को, है ना। चाहे आप कोई भी अम्ल मिलाइए, H two S O four मिला लीजिए, एच सी एल मिला लीजिए, है ना। तो कॉन्सेंट्रेटेड या डाइल्यूट फॉर्म में इसको डालिए और डालने के बाद यहाँ से वो गैस निकलती है और उसको ट्यूब के द्वारा देखिए यहाँ लाया गया। तो ये टप में क्या है? तो ये टप में बताया गया साबुन का या सरफ का घोल है और जैसे ही यहाँ पे गैस आती है बबल के रूप में, बुलबुले के रूप में ऊपर निकलती है। और जब यहाँ जलती हुई कैंडल या जलता हुआ मोमबत्ती ले जाते हैं तो यहाँ पट पट का साउंड आता है, पट पट की आवाज़ आती है और इसी परीक्षण को ये सिद्ध करता है कि यह हाइड्रोजन गैस निकल रही है। और इसी परीक्षण को नाम दिया गया कौन सा परीक्षण? पॉप परीक्षण। ठीक है, ओके, बढ़ेंगे आगे की ओर, बढ़ेंगे आगे की ओर। अगला टॉपिक आपके यहाँ आता है क्या? अगला आ रहा है धातु कार्बोनेट व धातु बाइकार्बोनेट के साथ अभिक्रिया। तो धातु कार्बोनेटों के साथ अभिक्रिया कैसे करेगा? धातु कार्बोनेट, धातु कार्बोनेट का मतलब जैसे मैंने ले लिया किसको, Na two C O three को, Na two C O three, ये सोडियम कार्बोनेट, सोडियम धातु का कार्बोनेट है, सोडियम कार्बोनेट। और बाइकार्बोनेट के रूप में ले लेते हैं NaHCO3 को, ये सोडियम बाइकार्बोनेट है। अब सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट ये दोनों जब किसके साथ अभिक्रिया करें, किसी अम्ल के साथ, किसके साथ अभिक्रिया करें, किसी अम्ल के साथ, तो क्या बनाएगा? जब ये अम्ल के साथ अभिक्रिया करेगा तो ये बनाएगा क्या? धातु लवण बनाएगा। क्या बनाएगा? धातु लवण बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा और जल बनाएगा। सेम प्रोसीजर यहां भी कि जब इसकी क्रिया किसी अम्ल से कराई जाएगी तो ये क्या बनाएगा? धातु लवण बनाएगा, धातु लवण बनाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा और क्या बनाएगा? जल बनाएगा। ठीक है, ये प्रोसेस होती है, ये क्रिया चलती है इसमें कब? जब कोई धातु कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तब। ठीक है, अच्छा मैं इसी में आपको एक चीज दिखा दूं, एक रिएक्शन करके, तो आप कहेंगे सर मजा आ गया। ओके चलिए अब देखिए इसमें हम बात करते हैं, ये रहा Na2CO3 और इसकी क्रिया करा दी हमने मान लीजिए H2SO4 के साथ, सल्फ्यूरिक एसिड है, है ना। अब जब से ही इसकी अभिक्रिया होगी तो ये बनाएगा क्या? सोडियम सल्फेट बनाएगा, Na2SO4, sodium sulphate बनाया। और क्या बनाएगा? और बाकी दो चीज कॉमन रहेगी, कार्बन डाइऑक्साइड और क्या बनाएगा? जल बनाएगा। ये रिएक्शन होती है इस प्रकार से। ठीक, तुरंत इसका स्क्रीनशॉट बनाइए, आगे बढ़ेंगे। डन डन, ओके। चलिए अब बात कर लेते हैं किसके साथ, धातु ऑक्साइडों के साथ अभिक्रिया। जैसे मान लीजिए कोई भी धातु ऑक्साइड ले लीजिए, मैंने ले लिया किसके साथ, सोडियम का ऑक्साइड ले लिया, ठीक है। और जब ये अभिक्रिया करेगा किसके साथ, किसी भी अम्ल के साथ, हमने ले लिया HCl, तो ये क्या बनाएगा, सोडियम का क्लोराइड बनाएगा, यानी NaCl बनाएगा, और क्या बनाएगा, H2O। तो ये बात इसकी हो गई, यानी धातु ऑक्साइडों के साथ भी अभिक्रिया अगर कोई अम्ल करता है तो क्या बनाएगा, तो वो लवण बनाएगा और जल बनाएगा। सीधी सीधी बात है, शॉर्ट स्क्रीन बनाइए। डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं इसमें अगली रिएक्शन आती है अम्ल और क्षार की अभिक्रिया, जिसे उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं। अब इसमें होगा क्या, जैसे मान लीजिए कोई अम्ल है HCl और मान लीजिए हमने ले लिया कोई क्षार NaOH, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड है और ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है। जब इसकी अभिक्रिया होती है किसके साथ, जब अम्ल की और क्षार की आपस में क्या हो, अभिक्रिया हो, तो क्या बनाता है, तो यह बनाता है लवण बनाएगा, और क्या बनाएगा, जल बनाएगा। सल्फ्यूरिक हाइड्रोक्लोरिक एसिड सोडियम के साथ अभिक्रिया करके कौन सा लवण बनाएगा, NaCl बनाएगा, और क्या बनाएगा, H2O बनाएगा। बोलो राजी खुशी, बोलो राजी खुशी, हैं आ गया? ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक और करके दिखा दें, लो H2SO4 ले लिया, सल्फ्यूरिक एसिड ले लिया, और मान लो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड ले लिया। ये दोनों बहुत ही स्ट्रांग बेस हैं, बहुत ही प्रबल क्षारक हैं, ठीक है। अब जैसे ही इसकी अभिक्रिया कराई गई तो फिर से बनाएगा क्या, K2SO4 और प्लस क्या बनाएगा, वाटर। ये इस प्रकार से अभिक्रिया करता है। तुरंत शॉर्ट स्क्रीन बनाइएगा, आगे बढ़ेंगे। डन, ओके। ये अम्ल का टॉपिक यहाँ पे क्या हो गया, फिनिश हो गया। आगे बात करेंगे क्षारक के बारे में। क्षारक स्वाद में कैसे होते हैं, कड़वे होते हैं। लिटमस पेपर पे क्या प्रभाव पड़ता है, तो लाल लिटमस पेपर, लाल लिटमस पेपर को क्या कर देगा, नीला कर देगा। अम्ल क्या करता था, नीले को लाल करता था, ये लाल को नीला करेगा, ठीक है। तो लिखा है लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है। प्रकृति इसकी भी कैसी होती है, संक्षारक होती है। अगर आपसे एक लाइन में पूछ ले कि अम्ल और क्षार में क्या समानता है, तो बताएंगे दोनों की प्रकृति कैसी होती है, संक्षारक होती है। दूसरी समानता कि जब कोई क्षारक भी, जब कोई क्षार भी किसी धातु के साथ अभिक्रिया करता है तो ये भी हाइड्रोजन गैस निकालता है। दो पर्याप्त है आपके पॉइंट के हिसाब से कि ये दो सिमिलैरिटी है, समानता है अम्ल और क्षार में, ठीक है। आगे बात करते हैं। नोट लिखा है कि वे क्षारक ध्यान से, वे क्षारक जो जल में क्या होते हैं, घुलनशील होते हैं, क्षार कहलाते हैं। Those alkalis which are soluble in water is known as bases. राजी खुशी, चलो आगे बढ़ते हैं। आर्हेनियस ने इसके लिए भी बताया, वहां क्या बताए थे कि किसी भी अम्ल में कौन सा आयन निकलता है, H plus ion निकलता है, और वो वाटर के साथ अभिक्रिया करके क्या बना लेता है, H three O plus ion, hydronium ion. यहाँ क्या है, यहाँ OH आयन निकलता है, यानी हाइड्रोक्साइड आयन निकलता है। OH माइनस आयन को हाइड्रोक्साइड आयन कहते हैं। तुरंत शॉर्ट स्क्रीन बनाइएगा, आगे बढ़ेंगे। डन। चलिए आगे बात करते हैं, क्षारकों के प्रकार के बारे में डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा। क्षारकों के प्रकार ध्यान से देखिएगा, ये मैंने लिख लिया क्षारक, और ये फिर से दो आधार पे इसको हम डिवाइड करेंगे। एक बात करेंगे सांद्रता के आधार पर, सांद्रता के आधार पर, और दूसरा बात करेंगे प्रकृति के आधार पर। सांद्रता के आधार पर और प्रकृति के आधार पर, ठीक है। अब सांद्रता के आधार पर बात करेंगे तो फिर से वही कॉन्सेप्ट, दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। एक को बोलेंगे क्या, दुर्बल, और एक को बोल देंगे क्या, प्रबल। प्रबल और दुर्बल बताने की जरूरत है नहीं। ऐसा क्षारक या ऐसा क्षार जिसमें पानी की मात्रा ज्यादा हो वो हो गया दुर्बल, और इसमें पानी की मात्रा कम हो वो हो गया प्रबल, ठीक है। प्रकृति के आधार पर, प्रकृति के आधार पर फिर से दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। एक को बोलेंगे क्या, एक को बोलेंगे प्रबल क्षार, प्रबल क्षार, और एक को बोलेंगे क्या, दुर्बल क्षार। प्रबल क्षार की अगर मैं बात करूं तो प्रबल क्षार में सिर्फ दो एग्जाम्पल याद रखने हैं आपको। एक याद रखना है सोडियम हाइड्रोक्साइड का और एक याद रखना है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का, ठीक है। एक चीज याद रखिएगा, जो फर्स्ट ग्रुप है आवर्त सारणी का, जो पहला समूह है, उस पहले समूह में जितने तत्व आते हैं वो कैसा क्षार बनाएंगे, तो बताया गया वो हमेशा और हमेशा प्रबल क्षार बनाएंगे, इसीलिए उनको क्षार धातुएं कहते ही हैं। उसमें सोडियम भी आता है, पोटेशियम भी आता है, ठीक है, ओके। आगे बात करते हैं दुर्बल क्षार के बारे में। दुर्बल क्षार क्या है, तो बताया गया इनके अलावा जो भी हैं सब दुर्बल क्षार हैं। जितने धातु ऑक्साइड, धातु के हाइड्रोक्साइड हैं वो सब क्या हैं, दुर्बल क्षार हैं। जैसे एक आध एग्जाम्पल लिख लीजिए, जैसे अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, है ना, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है, ये सब क्या हैं, ये सब दुर्बल क्षार की श्रेणी में आते हैं। तुरंत एक शॉर्ट स्क्रीन बनाइएगा, फिर आगे बढ़ेंगे।
ठीक, ओके, आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं क्षारकों के रासायनिक गुण के बारे में। तो धातु से अभिक्रिया, अगेन प्रबल क्षारक सक्रिय धातु से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं, अतः क्षारकों को अतः क्षारकों को धातु के बर्तनों में नहीं रखना चाहिए। ठीक, अब इसमें आपको प्रबल क्षारक लेना है। प्रबल क्षारक का मतलब ये रहा प्रबल क्षारक, और इसमें एग्जाम्पल आप किसका किसका लेंगे, एग्जाम्पल किसका किसका लेंगे, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का, या आप ले सकते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड का। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या सोडियम हाइड्रोक्साइड ये प्रबल क्षारक हैं, और जब ये किसी धातु के साथ अभिक्रिया करें, मान लेते हैं कौन सी धातु, सोडियम धातु, ठीक है, सोडियम धातु के साथ अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनाते हैं, बोला कि हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं। तो यहाँ पे पहले ही निकाल दीजिए क्या आप, हाइड्रोजन गैस निकाल दीजिए। अब देखिए जैसे मान लीजिए ये सोडियम है, है ना, धातु के साथ अभिक्रिया किया और ये अब किसके साथ, हाइड्रोक्साइड के साथ, ठीक, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो ये बनाएगा क्या, आपको हाइड्रोजन गैस सीधा सीधा दिख गई। अब जितने भी जितने भी आपको इसमें दिखाई देंगे क्षारक वाले, वो सब के सब कौन सी धातु निकालेंगे, हाइड्रोजन गैस निकालेंगे। बस इतनी सी बात आपको याद रखनी है। पक्की बात है, पक्की बात है। सक्रिय धातु, सक्रिय धातु का मतलब सोडियम एक सक्रिय धातु है, मैग्नीशियम भी सक्रिय धातु है, जो भी सक्रिय धातुएं हैं वो क्या बनाएंगे, तो बताएगा कि हाइड्रोजन गैस एलिमिनेट करते हैं। पक्की बात है, ओके। चलिए अगले कॉन्सेप्ट पे आते हैं, अधातुओं से अभिक्रिया, यानी क्षारक अम्लीय ऑक्साइड से अभिक्रिया करके लवण व जल बनाते हैं। जैसे मैं ले लेता हूं फिर से सोडियम हाइड्रोक्साइड को, ठीक है, किसके साथ अभिक्रिया करना है, अम्लीय ऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड कैसा ऑक्साइड है, अम्लीय ऑक्साइड है। जितने अधात्विक ऑक्साइड होते हैं, जितने अधात्विक ऑक्साइड होते हैं वो सब के सब कैसे होते हैं, अम्लीय ऑक्साइड होते हैं। ठीक, तो ये क्या बनाएगा, सोडियम कार्बोनेट बनाएगा, Na2CO3, और क्या बनाएगा, जल बनाएगा। तुरंत नोट डाउन करिएगा, आगे बढ़ेंगे। डन, चलिए आगे बात करते हैं। आगे एक हेडिंग है इसमें, क्षारकों का अपघटन। क्या बोला गया, कुछ क्षारक गर्म करने पर क्षारीय ऑक्साइड व जल में विघटित हो जाते हैं। विघटित होने का मतलब, विघटित होने का मतलब टूटना, वियोजन होना, डिकम्पोजिशन होना। अब ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, जब इसको गर्म किया गया तो मैग्नीशियम का ऑक्साइड बनाया और वाटर बनाया। बहुत सिंपल से रिएक्शन है और ये रिएक्शन एक बार पूछी गई है। तुरंत शॉर्ट स्क्रीन बनाएंगे इसका। अम्ल और क्षारक की कहानी खत्म हो गई, यहां से हम लोग स्टार्ट करेंगे सॉल्ट की कहानी यानी लवण की कहानी। ठीक है, अब बात किया गया लवण के बारे में, तो लवण क्या है, लवण क्या है? तो बताया गया कि जब कोई, जब कोई अम्ल किसी क्षार से, किसी क्षार से अभिक्रिया करता है, अभिक्रिया करता है तो लवण व जल बनाता है, लवण व जल बनाता है। एक नंबर में परिभाषा पूछेगा, ठीक। अब दिखा दीजिए, HCl है, एक अम्ल है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, एक क्षार है, और जब दोनों अभिक्रिया किया तो क्या बनाएगा? सिंपल सी बात है, ये सोडियम है, ये Cl है, क्या बना दिया? NaCl बना दिया। और क्या बनाएगा? OH और H मिलके वाटर बनाएगा, जल बनाएगा, ठीक है। ये सीधी सीधी डेफिनेशन है किसकी? लवण की। अब यहीं से कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो जाएगा, साहब लवण के भी प्रकार होते हैं, तो हाँ जी लवण के भी प्रकार होते हैं। इसका शॉर्ट स्क्रीन बनाइए, आगे बढ़ेंगे। डन, ओके, बढ़ेंगे अगले कॉन्सेप्ट पे। अगला कॉन्सेप्ट आप लोगों के सामने बात करेंगे यहीं से हम लवण के प्रकार। लवण के प्रकार, एक चीज और इसमें नोट कर लीजिएगा आप, क्या कि यह अभिक्रिया, यह अभिक्रिया उदासीनीकरण कहलाती है। यह अभिक्रिया उदासीनीकरण कहलाती है। यह अभिक्रिया क्या कहलाती है? उदासीनीकरण कहलाती है। बढ़ेंगे अगले कॉन्सेप्ट पे। अब लवण के प्रकार की बात करेंगे। लवण देखिए कई प्रकार के होते हैं। एक को बोलते हैं सामान्य लवण, सामान्य लवण। एक को बोलते हैं अम्लीय लवण, अम्लीय लवण। एक को बोलते हैं क्षारीय लवण, क्षारीय लवण। एक को बोलते हैं संकर लवण, संकर लवण। एक को बोलते हैं द्विक लवण, द्विक लवण।
द्विक लवण में आपको सीधा एक एग्जाम्पल याद रखना है फिटकरी का, बस एक एग्जाम्पल फिटकरी। फिटकरी को ही पोटास एलम के नाम से पूछ सकता है आपसे, पोटाश एलम के नाम से। फॉर्मूला क्या होता है? K two S O four A L two S O four का whole thrice dot twenty four H two O dot twenty four H two O. ये याद रखना है द्विक लवण में। सामान्य लवण किससे किससे मिलकर बना है, ध्यान से देखिएगा। जब प्रबल अम्ल, प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार, जब प्रबल अम्ल व प्रबल क्षार आपस में मिलते हैं तो क्या बनाएगा? सामान्य लवण बनता है, जैसे अभी पीछे बना के दिखाया सोडियम हाइड्रोक्साइड और HCl का, ठीक है। अम्लीय लवण की अगर बात करें तो प्रबल इसमें अम्ल होगा, प्रबल क्या होगा? अम्ल होगा, लेकिन दुर्बल इसमें क्या होगा? क्षार होगा। दुर्बल क्या होगा इसमें? क्षार होगा। और अगर क्षारीय लवण की बात करें, क्षारीय लवण की बात करें तो इसमें प्रबल क्षार होगा, लेकिन दुर्बल क्या होगा इसमें? दुर्बल क्या होगा? अम्ल होगा। अगर प्रबल जो रहेगा वैसे ही नाम रहेगा, प्रबल क्षार है तो क्षारीय लवण, प्रबल अम्ल है तो अम्लीय लवण। और संकर लवण आपके सिलेबस में नहीं है, ये क्लास इलेवेंथ में है, तो बस एक एग्जाम्पल इसका याद रखिएगा, के फोर एफ ई सी एन का होल सिक्स। वास्तव में ये दोनों एक जैसे होते हैं, लेकिन इसको जब पानी में घोला जाता है तो पूरी तरीके से घुल जाता है, लेकिन इसमें सिर्फ पोटेशियम और ये नाम के दो आयन बनते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन अभी ज़रूरी नहीं है क्योंकि ये आपके सिलेबस में ही नहीं है, सिर्फ नाम से परिचित हो जाइएगा, ठीक है। एक शॉर्ट स्क्रीन बनाइएगा, आगे बढ़ेंगे। डन, ओके। अब बात करते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाने की विधि। कुछ स्पेशल लवण मैंने टॉपिक लिखा था, उसमें ही आ जाइएगा, ठीक है। इसमें सबसे पहली बात आपसे क्या पूछेगा कि सोडियम हाइड्रोक्साइड किस विधि से बनाया जाता है, तो इस प्रोसेस को, इस प्रक्रिया को क्लोरोक्षार प्रक्रिया के नाम से जाना जाता है। कौन सी प्रक्रिया? क्लोरोक्षार प्रक्रिया। क्यों इसे क्लोरोक्षार प्रक्रिया कहते हैं? क्योंकि इस प्रोसेस के दौरान प्रोडक्ट के रूप में, उत्पाद के रूप में क्लोरीन गैस बनती है और सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है, इसलिए इस प्रोसेस को, इस प्रक्रिया को क्लोरोक्षार प्रक्रिया के नाम से जाना जाता है, ठीक है।
ओके, आगे बात करते हैं। इसमें देखिए सोडियम क्लोराइड क्या बन, कैसे बनता है, तो पहले ब्राइन का एक सॉल्यूशन तैयार किया जाता है, सैचुरेटेड सॉल्यूशन ऑफ NaCl, यानी सोडियम क्लोराइड का संतृप्त विलयन तैयार किया जाता है और उसमें फिर प्रवाहित की जाता है एनोड और कैथोड के द्वारा एक विद्युत अपघटन कराया जाता है, जो प्रक्रिया आगे हम दिखा रहे हैं आपको। ये एक रिएक्शन है, इसको तैयार कर लीजिएगा। सोडियम क्लोराइड है, जब इसको जल में घोल करके विद्युत अपघटन कराया जाए, कौन सी प्रोसेस? विद्युत अपघटन। तो इस विद्युत अपघटन की प्रोसेस के दौरान क्या बनता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड बनती है, क्लोरीन बनता है और हाइड्रोजन बनती है। तुरंत शॉर्ट स्क्रीन लेंगे इसका। डन, ओके। अब बात करते हैं आगे। चूंकि विद्युत अपघटन के फलस्वरूप क्लोरीन गैस एल्कली प्राप्त होती है, इसलिए इस अभिक्रिया को क्लोरोक्षार अभिक्रिया कहते हैं। इस अभिक्रिया से क्लोरीन जो प्राप्त होती है, क्लोरीन और हाइड्रोजन, ये बहुत ही उपयोगी है। किस रूप में उपयोगी है? तो साबुन तथा अपमार्जक बनाने में, कागज बनाने में और प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में। जैसे मान लीजिए परीक्षा में आपको किसी एक का कोई एक उपयोग आ रहा है, दूसरा नहीं आ रहा, कम से कम दो गो उपयोग जरूर लिखिएगा। एगो जो आपको आ रहा है और दूसरा का ये वाला पॉइंट कहीं भी लिख दीजिएगा, सब जगह सही होगा। ठीक, ट्रिक है, याद कर लीजिए। याद हो जाए तो ज़्यादा बढ़िया ही ना, मास्टर साहब बता दिए तो हो गया काम, बुझ रहे हैं। चल आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं विरंजक चूर्ण के बारे में। विरंजक चूर्ण का फॉर्मूला क्या होता है? CaOCl2। विरंजक चूर्ण का फार्मूला CaOCl2 कैसे बनता है? जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पे क्लोरीन गैस प्रवाहित की जाए, जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी बुझे हुए चूने पर क्लोरीन गैस प्रवाहित की जाती है तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड या ब्लीचिंग पाउडर या विरंजक चूर्ण प्राप्त होता है। इसको ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं, ब्लीचिंग पाउडर या विरंजक चूर्ण के नाम से जाना जाता है। यह सफेद रंग का चूर्ण होता है, क्रिस्टल होता है, जिसमें क्लोरीन की गंध आती है। नाली ओली के किनारे मैंने बताया था छिड़काव इसका किया जाता है प्रधान जी द्वारा या जो भी हमारे होते हैं, पार्षद होते हैं, ग्राम प्रधान होते हैं, है ना, इन सब के द्वारा। ठीक है, मुखिया जी लोग, हाँ मुखिया जी समझो उसको, ठीक है, ओके, ताकि नाली ओली से कीड़ा उड़ा मर जाए। अब इसके रासायनिक गुण और उपयोग। रासायनिक गुण में बस दो याद रखना है आपको, आर्द्र कार्बन डाइऑक्साइड का प्रभाव और अम्ल का प्रभाव। जब कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड पे कार्बन डाइऑक्साइड डाली जाती है तो कैल्शियम कार्बोनेट बनता है। इसको एक नाम और दिया गया, चूना पत्थर, चूना पत्थर या संगमरमर भी कहते हैं, परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है, निगलेक्ट मत करिएगा। और कौन सी गैस निकलती है? क्लोरीन गैस निकलती है। जब इस पे अम्ल का इफेक्ट डाला जाता है तो, तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड HCl के साथ अभिक्रिया करके कैल्शियम क्लोराइड बनाता है और वाटर बनाता है। ठीक, उपयोग की बात करें तो क्लोरीन से क्लोरोफॉर्म बनाई जाती है। पहले इसको क्लोरोफॉर्म को सुंघा के बेहोश करने में काम किया जाता था, है ना। दूसरा कीटनाशक के रूप में, और चौथा तीसरा कागज और कपड़ों के विरंजन में, यानी कि उनका रंग उड़ाने में इसका यूज किया जाता है। ठीक है, ओके, शॉर्ट स्क्रीन बनाइए, तुरंत आगे बढ़ेंगे। डन। अगला नाम आता है सोडियम बाइकार्बोनेट का, NaHCO3, जिसका अणुसूत्र है। इसको सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कहते हैं, इसे खाने वाला सोडा भी कहते हैं, बेकिंग सोडा भी कहते हैं। चार नाम बता दिया गया। इसको किस रूप में यूज किया जाता है? एंटी एसिड के रूप में, प्रति अम्ल के रूप में यूज किया जाता है। जैसे लोग को ज़्यादा खाना खा लेता है तो क्या कहते हैं कि फलाने का एसिडिटी हो गया है। एसिडिटी माने उनका शरीर में एसिड बढ़ गया, तो लोग क्या कहते हैं घर में, तनी सोडा फाँक लो ठीक हो जाई। तो लोग सोडा फाँक के पानी पी लेते हैं और धीरे धीरे वो ठीक हो जाता है। जो इनो उनो है, कोल्ड ड्रिंक सॉफ्ट ड्रिंक है, उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है, है ना, सोडियम बाइकार्बोनेट का। ठीक है, शॉर्ट स्क्रीन बनाइए, आगे बढ़ेंगे। बनाने की अमोनिया सोडा विधि या साल्वे विधि, किस विधि के द्वारा बनाया जाता है इसको? साल्वे विधि के द्वारा बनाया जाता है। सोडियम क्लोराइड, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड, अमोनिया एक साथ मिलाई जाती है। सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन तैयार किया जाता है पहले, और ऐसी अमोनिया डाली जाती है जिसमें जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड से संतृप्त किया गया हो, यानी संतृप्त सोडियम क्लोराइड का विलयन हो, कार्बन डाइऑक्साइड से संतृप्त अमोनिया हो, इन दोनों को जब मिलाया जाएगा तो बनता है अमोनियम क्लोराइड। क्या बनता है? अमोनियम क्लोराइड। अमोनियम क्लोराइड बनता है। और क्या बनता है? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बनता है। तुरंत शॉर्ट स्क्रीन बनाइए इसका। Done, okay. अब सोडियम बाइकार्बोनेट का उपयोग क्या क्या है? तो बनाया गया बेकिंग पाउडर के रूप में, एंटी एसिड के रूप में, अग्निशामक यंत्रों के रूप में, सॉफ्ट ड्रिंक में भी इसका यूज किया जाता है। ठीक, बढ़ेंगे आगे। सोडियम कार्बोनेट या धावन सोडा, है ना, Na2CO3.10H2O। Formula क्या है फिर से लिख दूं अगर थोड़ा सा मिसिंग है इसमें, Na2CO3.10H2O। इसका नाम क्या है? अगर नाम आपसे पूछ लिया तो, तो आप बताएंगे सोडियम कार्बोनेट, पूरा नाम है इसका sodium carbonate, sodium carbonate decahydrate, decahydrate.
Sodium carbonate decahydrate इसका पूरा नाम है, है ना। डेका माने दस, हाइड्रेट माने जल के अणु। ये जल के अणु कैसे कहलाते हैं? क्रिस्टलन जल के अणु, मतलब उसके छोटे छोटे दानों क्रिस्टल के बीच में चिपका रहता है, तो क्रिस्टलन जल के अणु कहलाते हैं, ठीक है। अच्छा, अब इसको बनाया कैसे जाता है कि जब सोडियम बाइकार्बोनेट को, जो अभी पीछे पड़े हैं, उसको क्या कर दिया जाए, गर्म कर दिया जाए, तो गर्म करने से क्या बनेगा? सोडियम कार्बोनेट बनेगा, जल बनेगा और कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। ये इसके बनाने की विधि है। तुरंत एक शॉर्ट स्क्रीन बनाइएगा, आगे बढ़ेंगे। डन। अब एक कॉन्सेप्ट ले लीजिए आप, किसका? पीएच का। पीएच का मतलब होता है power of hydrogen ion. Hydrogen ion की सांद्रता, हिंदी में कह सकते हैं हाइड्रोजन आयन की सांद्रता, हाइड्रोजन आयन की सांद्रता इस पीएच का मतलब है। इस शब्द का सबसे पहले उपयोग किसने किया था? सोरेनसन नाम के वैज्ञानिक ने किया था। किसने किया था? सोरेनसन नाम के वैज्ञानिक ने किया था 1909 के आसपास, ठीक है। इन्होंने एक स्केल तैयार किया और उस स्केल में इस प्रकार से उन्होंने कई सारे कलर को दिखाया। इस प्रकार से कितने खाने होते हैं इसमें? जीरो से चौदह तक के खाने होते हैं। कितना? जीरो से चौदह। जीरो से एक के बीच में सबसे अधिक सबसे अधिक अम्लीय प्रकृति होती है। सात पे उदासीन होता है। सात पे कौन सा रंग होता है? उदासीन। और रंग कौन सा अगर पूछ लिया जाए तो हरा रंग होता है। चौदह सबसे ज्यादा क्षारीय माना जाता है और चौदह पे कौन सा रंग होता है तो आप लिख देंगे बैगनी रंग होता है। कौन सा रंग? बैंगनी रंग। और जीरो से एक के बीच में कौन सा रंग रहता है तो लाल रंग होता है। और ये लाल रंग क्या बताएगा कि हाईली, बहुत ज्यादा क्या है, एसिडिक है, अम्लीय है। बस इतनी बात आपको जाननी है पीएच के बारे में, ठीक है। शॉर्ट स्क्रीन बनाइएगा, शॉर्ट स्क्रीन बनाइए जल्दी से। डन। चलिए एक और बात इस पे कर लेते हैं, एक और बात कर लेते हैं सूचक के बारे में। सूचक, इसको क्या कहते हैं? इंडिकेटर। इंडिकेटर क्या है? जैसे गाड़ी वाड़ी में इंडिकेटर होता है ना, साइड में लगा होता है, येलो येलो कलर के बीप करता रहता है, जिधर मुड़ना होता है उधर ऐसे दबा देते हैं, वो बीप बीप करता रहता है, येलो येलो जलता है। उसी प्रकार से अम्ल और क्षार की पहचान करने के लिए सूचक हैं केमिस्ट्री में, जो बताते हैं कि कोई दिया गया विलयन अम्लीय है अथवा क्षारीय है, ये बताएगा कौन? सूचक बताएंगे। अब सूचक तीन तरह के होते हैं।
तीन तरह के होते हैं। एक को बोलते हैं गंधीय सूचक, गंधीय सूचक। एक को बोलते हैं प्राकृतिक सूचक, प्राकृतिक सूचक, और एक को बोलते हैं सिंथेटिक यानी कि संश्लेषित सूचक, संश्लेषित सूचक। संश्लेषित सूचक में आपको दो नाम याद रखना है, एक याद रखना है फिनोफ्थलीन का, फिनोफ्थलीन का, और दूसरा नाम आपको याद रखना है किसका, मेथिल ऑरेंज का, मेथिल ऑरेंज का। ये दो कैसे सूचक हैं? ये दोनों संश्लेषित सूचक हैं। प्राकृतिक सूचक में आप किसको याद रखेंगे? दो नाम इसमें भी याद रखेंगे, लिटमस पेपर और दूसरा नाम याद रखेंगे हल्दी का। ठीक है, इसके अलावा और भी हो सकता है, गुड़हल का फूल हो सकता है, गुड़हल के फूल का, के फूल का रस। ठीक, गंधीय सूचक में भी दो ही तीन नाम याद रखेंगे, प्याज का रस, लौंग का तेल, लौंग का तेल, तीसरा नाम याद रखेंगे वेनेला, आइसक्रीम वगैरह ये सब का होता है वेनेला। ठीक, तीन नाम पर्याप्त हैं। लहसुन भी इसमें लिख सकते हैं, लहसुन भी लिख सकते हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें सूचक हैं और सूचक का इफेक्ट आपको इस प्रकार से देखना होगा। इस प्रकार से ये पूरा का पूरा टॉपिक क्या हुआ बेटा, आज समाप्त हुआ। मिलेंगे किसी अगली वीडियो में, नई वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, नमस्कार, take care all of you, love you all, bye bye.